Today लाइव में आपका स्वागत है। मैं हूं अरुण चिब। अभी आपको एक बड़ी ब्रेकिंग खबर बताते हैं कि टेररिस्ट इकोसिस्टम पर वार करते हुए यूटी एडमिनिस्ट्रेशन ने चार गवर्नमेंट एम्प्लॉयज को उनकी जॉब से डिसमिस कर दिया है, जिसमें कि एक डॉक्टर भी शामिल है। आ, काफी बड़ा एक ये खबर है और बहुत बड़ा स्टेप है यूटी एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से कि ऐसे गवर्नमेंट में लोग जो कि गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं लेकिन उनके जो लिंक हैं वो आतंकवाद के साथ हैं, आतंकवादियों के साथ, उनको आश्रय देते हैं, उनको हेल्प करते हैं, सपोर्ट पहुंचाते हैं। ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए एक बड़ी जो है कार्रवाई एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा की गई है कि चार गवर्नमेंट एम्प्लॉयज जो है उनको सैक किया गया है उनकी जॉब से। जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट ने इसको लेकर एक ऑर्डर निकाला और उस ऑर्डर के तहत ये बताया गया कि ये चार लोग anti national और टेरर रिलेटेड activities में इन्वॉल्व्ड हैं, जिसके चलते हुए ये एक बड़ी कार्रवाई की गई और जिसमें कि एक डॉक्टर भी शामिल है और एक पुलिस कांस्टेबल, एक लैब बियरर और एक हायर एजुकेशन में टीचर है। इन लोगों की इन्वॉल्वमेंट है टेरर activities में, जिसके चलते हुए एक बड़ी कार्रवाई जो है यूटी एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा की गई है। यूटी एडमिनिस्ट्रेशन ने भारतीय संविधान के आर्टिकल, भारतीय संविधान के 311 ब्रैकेट 2 ब्रैकेट 6 को इन्वोक करते हुए ये कार्रवाई की, जिसमें कि बिना किसी इंक्वायरी के ये कार्रवाई की जा सकती है ऐसे एम्प्लॉयज के खिलाफ, ऐसे लोगों के खिलाफ जो सरकार में काम करते हैं और उनके खिलाफ ये कार्रवाई की बिना किसी इंक्वायरी के उनको डिसमिस कर दिया जाए उनकी जॉब से। और भी इसके बारे में जो अधिक जानकारी दी जिनकी इसमें इन्वॉल्वमेंट है, ये जो एम्प्लॉय हैं जिनको सैक किया गया है, इसमें एक है डॉक्टर निसारुल हसन। बताया जा रहा है कि डॉक्टर एसोसिएशन kashmir के प्रेसिडेंट हैं और दूसरा है सलाम राथर जो कि एक लैब बियरर है हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट में। अब्दुल मजीद भट्ट जो कि कांस्टेबल है jammu kashmir पुलिस में, और फारूक अहमद मीर टीचर है, गवर्नमेंट टीचर। ये चार लोग हैं, इनके खिलाफ कार्रवाई की गई है और सख्त कार्रवाई के तहत इन चारों को उनकी नौकरी से सैक कर दिया गया है, डिसमिस कर दिया गया है। आ, ये भी बताया है आ, सरकार ने कि जिस तरह से एक इकोसिस्टम क्रिएट किया हुआ है ऐसे लोगों ने कि गवर्नमेंट जॉब में बैठे हुए लोग हैं, गवर्नमेंट में बैठे हुए ऐसे लोग हैं कि नौकरियां करते हैं लेकिन उनके ताल्लुकात और उनके कनेक्शन टेररिज्म के साथ और पूरा इकोसिस्टम यहाँ पर क्रिएट रखते हैं और जो उनके की स्टेक होल्डर्स पिछली गवर्नमेंट पर भी इस पर बताया जा रहा है कि एक तरह से उन पर भी निशाना साधा कि उनके समय में ऐसे लोग गवर्नमेंट नौकरियों में यहाँ पर बैठे हैं जो कि कहीं ना कहीं आतंकवाद का साथ देते हैं और उस आ, उस उसमें जितना भी उसको सपोर्ट करते हैं, ऐसे लोगों के खिलाफ जो है कार्रवाई की गई है। और एक जानकारी के अनुसार पिछले तीन सालों में यूनियन टेरिटरी एडमिनिस्ट्रेशन यानी यूटी एडमिनिस्ट्रेशन ने भारतीय संविधान के 311 ब्रैकेट टू ब्रैकेट सी को इन्वोक करके तकरीबन अभी तक 50 से ज़्यादा गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को किया हुआ है। उनकी anti national activities में इन्वॉल्वमेंट को लेकर बड़ी कार्रवाई की गई है यूटी एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा और लगातार पिछले काफ़ी समय से भी देखा गया है कि यूटी एडमिनिस्ट्रेशन ऐसे लोगों के खिलाफ, विशेषकर ऐसे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के खिलाफ कार्रवाई कर रही है जिनकी इन्वॉल्वमेंट कहीं ना कहीं आतंकवाद के साथ रही है। आतंकवाद को बढ़ाने के लिए उनको यहाँ पर हर तरह की लॉजिस्टिक हेल्प पहुँचाने के लिए वो मदद करते हैं, उनके खिलाफ ये कार्रवाई की गई है और ये कार्रवाई भी उसी में से है कि चार लोगों के खिलाफ एक्शन लिया गया है, डिसमिस किया गया है, जिसमें एक डॉक्टर है और ये भी बताया जा रहा है कि ये डॉक्टर एसोसिएशन kashmir का प्रेसिडेंट भी है।